खिलाड़ियों की वेतन बढ़ाने की मांग को लेकर हड़ताल के बीच बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड (बीसीबी) के पूर्व अध्यक्ष ने देश में cricket में बड़े पैमाने पर फिक्सिंग और भ्रष्टाचार का आरोप लगाया है। बीसीबी के पूर्व अध्यक्ष Saber Hossain Chowdhury ने कहा, बोर्ड की संचालन परिषद भी भ्रष्टाचार में शामिल है। पूर्व अध्यक्ष ने खिलाड़ियों की जारी हड़ताल का भी समर्थन किया। उन्होंने ट्वीट किया कि बीसीबी दुनिया की एकमात्र ऐसी राष्ट्रीय खेल इकाई है जो संस्थागत तरीके से मैच फिक्सिंग और भ्रष्टाचार को बढ़ावा देती है। यह अविश्वसनीय है। मैंने खुद कई बार इस मुद्दे को उठाया है। खिलाड़ियों ने अपनी मांगों की लिस्ट बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड को थमा दी है, जिसमें कुल 11 मांग की गई है। इसमें फ्रेंचाइजी मॉडल को फिर से लाने की मांग भी शामिल है। बांग्लादेश 3 नवंबर से शुरू होने वाली 3 मैचों की T20 और 2 मैचों की टेस्ट सीरीज के लिए भारत का दौरा करने वाला है।